हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं विंडोज़ टेक। तो आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे how to fix boot device not found error. और नीचे आप Hard Disk का एरर कोड भी देख सकते हैं 3F0। मैं ये एचपी का लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ और जब भी मैं इसको ऑन करता हूँ तो मुझे ये एरर मिलता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे इसको फिक्स करना है। तो सबसे पहले हम इस लैपटॉप को एक बार शट डाउन कर देते हैं। उसके बाद आपने इसको वापस ऑन करना है और उसके बाद जो स्केप का बटन है इसको आप कंटिन्यूसली आपने प्रेस करना है। अगर आपको ये स्क्रीन खुल के आती है डायग्नोस वाली तो इसको अभी आपने एग्जिट कर देना है। एग्जिट पे चूज़ करके एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद येस, ये मेन्यू खुल के आएगा। आपको जाना है BIOS सेटअप पे। आप F10 से F10 press करके भी सीधा BIOS मेन्यू को ओपन कर सकते हैं। तो ये स्क्रीन खुल के आएगी, ये BIOS स्क्रीन है। पहले हम जाते हैं सिस्टम इंफॉर्मेशन पे। मैं आपको अपने लैपटॉप की डिटेल दिखा देता हूँ। मैं एचपी का प्रो बुक यूज़ कर रहा हूँ 430 G3, और ये डिटेल दे सकते हैं। आई फाइव लैपटॉप है विथ एट जी बी रैम। तो ये मेरी हो गई सिस्टम इंफॉर्मेशन, ठीक है। स्केप पे क्लिक करेंगे ताकि बैक आ जाए। उसके बाद जाना है हमने एडवांस के अंदर, जो एडवांस का ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन ऊपर से, इसके अंदर आपने जाना है, ये वाला ऑप्शन जो है। और इसके अंदर हम जाएंगे बूट ऑप्शंस पे, एंटर प्रेस करेंगे, एंटर, और यहाँ पे आपने स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ से माउस के थ्रू आप स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें लेगेसी मोड को सेलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे जो अभी सिर्फ UEFI mode जो है बूट ऑर्डर वो सेलेक्ट हो रखा है। हमें Legacy Boot ऑर्डर को सेलेक्ट करना है। इसको हम माउस के थ्रू इसको टिक कर देंगे इसके अंदर, ठीक है। आप नीचे देख सकते हैं मेरी Hard Disk भी शो हो रही है। SSD Hard Disk जो है मेरी 256 GB की SSD Hard Disk है वो शो हो रही है। It means कि मेरा कोई Hard Disk का इशू नहीं है। Hard Disk अगर BIOS में शो हो रही है आपकी, that means कि Hard Disk में कोई इशू नहीं है। वो UEFI mode में भी मेरी Hard Disk शो हो रही थी, तो Hard Disk का कोई इशू नहीं है, कोई हार्डवेयर इशू नहीं है, खाली आपको ये लेगेसी मोड सेलेक्ट करना था, ठीक है। उसके बाद हम सेव पे क्लिक कर देंगे ताकि जो सेटिंग हमने करी है वो सेव हो जाए। येस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमने फिर से मेन मेन्यू में आ जाना है और उसके बाद जो नीचे आप ऑप्शन देख रहे हैं सेव चेंजेस एंड एग्जिट, इस पर क्लिक कर देंगे और येस पे टिक कर देंगे। अभी लैपटॉप रीस्टार्ट होगा और जो आपका इशू है सॉल्व हो जाएगा। मैं आपको दो ट्रबल शूटिंग मेथड और बताऊंगा अभी। अगर आपकी Hard Disk BIOS में शो नहीं हो रही तो उसको कैसे डायग्नोस करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और अगर आपके लैपटॉप में लेगेसी मोड नहीं है तो आपने कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है वो भी मैं बताऊंगा अभी आपको। तो आप देख सकते हैं अभी मेरा जो विंडोज़ है वो बूट हो गया है, जो मेरा एरर था वो रिजॉल्व हो गया, ठीक है। अब मैं बताऊंगा अगर आपको अगर कैसे आपने डायग्नोस करना है अगर आपकी Hard Disk BIOS में शो नहीं हो रही है, ठीक है, और कैसे अगर आपका लेगेसी मोड ही नहीं है आपके BIOS के अंदर तो कौन सा ऑप्शन आपने चूज़ करना है। देखिए बूट हो गया, विंडोज़ सक्सेसफुली बूट हो गया। अब मैं पहले इसको एक बार शट डाउन कर देता हूँ, ठीक है। अब इसको वापस ऑन करता हूँ मैं, और हम एस्केप बटन को प्रेस करेंगे कंटिन्यूसली, और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिस्टम डायग्नोस्टिक्स F2 के थ्रू भी आप जा सकते हैं, F2 की प्रेस करके भी सिस्टम डायग्नोस्टिक्स के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेमोरी टेस्ट, हमें करना है Hard Disk टेस्ट, तो हम Hard Disk चेक पे क्लिक कर देंगे, क्विक चेक पे क्लिक करेंगे, और अगर कोई हार्डवेयर इशू होगा Hard Disk में तो वो यहाँ शो कर देगा। तो अभी हमारी जो Hard Disk है वो चेक हो रही है, तो रिजल्ट आ गया आपके सामने। और आप देख सकते हैं कि मेरा जो स्मार्ट चेक है वो पास है, दैट मीन्स कि मेरे Hard Disk में कोई इशू नहीं है। अगर आपके Hard Disk में कोई इशू होगा, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे पास आ रहा है मेरा, अगर आपके उसमें फेल्ड आ रहा है तो दैट मीन्स कि आपकी Hard Disk में कुछ इशू है, तो आप उसको फिजिकली रिकनेक्ट कर देना Hard Disk को और चेक कर लेना कि कभी कभी क्या होता है कि Hard Disk लूज होने की वजह से भी इशू आ जाता है। तो उसको एग्जिट कर देते हैं। और मैं आपको अब बताऊंगा कि अगर आपके उसमें लेगेसी मोड नहीं है तो आपने कौन सा ऑप्शन चूज़ करना है अपने इशू को रिजॉल्व करने के लिए। नीचे आएंगे आप, BIOS सेटअप पे जाएंगे, एंटर प्रेस करेंगे BIOS में एंटर होने के लिए। और अगर आपके BIOS के अंदर लेगेसी का ऑप्शन नहीं है तो आपने जो ऑप्शन चूज़ करना है वो है अप्लाई फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट। ये देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन जो है अप्लाई फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट वाला ऑप्शन आपने चूज़ करना है, ठीक है। इसको सेलेक्ट करके मेन आप बेसिकली HP के लैपटॉप में ये मेन के अंदर मिल जाएगा, यस पे टिक करके एंटर मार देना है। लैपटॉप रीस्टार्ट हो रहा है, अब हम देखते हैं कि एरर रिजॉल्व हुआ है कि नहीं है। अगर आपके उसमें लेगेसी मोड का ऑप्शन नहीं है तो आपने फैक्ट्री रीसेट जो है उसको चूज़ करके सेलेक्ट कर लेना है, उससे आपका इश्यू जो है रिजॉल्व हो जाएगा। Thank you, thanks for watching Windows Tech.